ही गाईज विल्कम बाइक तो मैं चानल सूपरस्टार प्रभास जाने मने साउस फिल्मेकर नाक अश्विन के साथ अपनी 21 फिल्म करने जा रहे हैं इस फिल्म की घोशना के साथ ही प्रभास के फैंस खूब एक्साइटेड थे और हम इस फिल्म की पूरी डीटेल देने वाले हैं तो आप ये विडियो देखते रहे हैं इस अन्टाइटल फिल्म की प्रड्यूसर अश्विनी दत ने कन्फर्म किया है कि ये फिल्म 2022 में जन्वरी में रिलीस होगी हाला कि फिल्म की प्री प्रॉडक्शन प्रॉसेस ऑक्टूबर 2020 से शुरू हो जाएगी रिपोर्स के मताबिक इस प्रॉजेक्ट के लिए स्क्रिप्ट का काम पूरे दरह से नाग अश्विन कर चुके हैं इस भारी बजट की फिल्म में प्रभास हीरो हैं लेकिन उनके ओपोसर फीमेल लेट की घोशना अभी तक मेकर्स ने नहीं की है अब अगर फिल्म की डीटेल की बात करें तो आपको बता दे हैं ये फिल्म 400 करोड के बजट पर बन रही है ये फिल्म पैन वर्ल कॉंटेंट पर बेस्ट होगी यानि फिल्म को इतन बड़े लेवल पर बनाया जा रहा है कि इसे विदेशों में भी रिलीज किया जा सके फिल्म की लगवग पूरी टीम हॉलिवूट की होगी फिल्म में सारे टेक्निशन हॉलिवूट की होगी खबर है कि फिल्म में एक स्पेशल मेसेज दिया जाएगा जो इस फिल्म को वर्ड लेवल पर रेप्रेसेंट करेगा इसके अलवा फिल्म की सबसे बड़ी खुबी ये है कि ये एक फिल्म साइन्स फिक्षन फिल्म होगी इसमें हाई लेवल का VFX यूज किया जाएगा यानि कुल मिलाकर ये फिल्म एक बहुत बड़ी फिल्म होने वाली है जिस तरह साहो थी लेकिन इसका कॉंसेप्ट काफी अलग होगा अक्टर प्रभास की बात करे तो वेर आदकृष्ण कुमार की फिल्मी में पूजा हेड़े के साथ काम कर रही है जिसे अक्टोबर में रिलीस होना है लेकिन हो सकता है करोणा वाइरिस के चलते इसे आगे बढ़ाया जाए वैसे इस बड़ी फिल्म के लिए आपको करीब दो साल का इंतिजार करना होगा वैसे अभी तक की प्रभास की कौन सी ऐसे फिल्म है जो आपकी फेबरेट है कॉमेंट करके जरूर बताएं इफ यू लाइक इस वीडियो प्लीज लाइक एंशियर दोंट फोगेट तो हिट थे बेल इकोन फोर नोटिफिकेशन अब मोच वीडियो शबस्ट्राइब टो आपकी यू